ये धमाके तो बहुत जोटे हैं बड़ी फिल्म का जोटा सा ट्रेलर है असली धमाका तो अब होने वाला है और धमाका करेगा इरान इरान ने अगर बब फोड़ा तो वो दुनिया का आखरी बब धमाका भी साबित हो सकता है क्योंकि वो ऐसा ब्लास्ट होगा जो पूरी दुनिया की चीथड़े उड़ा देगा ऐसा ब्लास्ट जिससे बचना नामुम्किन होगा डर है कि इरान सीधा परमानु बब और वो परमानु बम का टाइमर सेट कर चुका है एरान घुसे में है बहुत घुसे में है घुसे में उसने अपने दोस्त चीन से फोन पर बात की और साफसाफ कह दिया है कि इसराइल ने गाज़ा में अब हद पार कर दी है उसने एरान के सबर का बांद तोड़ दिया है इस प्रफ़ी गयामत्यास इरान की विदेश मंत्री ने अपने बयान में धमाकर शर्ब्द का इस्तमाल किया और पूरी दुनिया में तेहल का मच गया अमेरिका से लेकर ब्रिटन और फ्रांस जैसे तमाम पश्चमी देश खौफ से भर गए हैं सब सूच में पड़े हैं कि एरान किस धमाके की बात कर रहा है आखिर उसके दिमाग में क्या साज़िश चल रही है डर जताया जा रहा है कि कहीं एरान ने परमाणू बम तो नहीं बना लिया इरान करीब दो दशक से चोरी छिपे परमाणू बम बना रहा है मगर ये बात वो मानता नहीं वो कहता है कि उसके न्यूकलर प्रोग्राम का हथियारों से कोई लेना देना नहीं उसका परमाणू कारेकरम एकदम शांती पूर्ण है मगर करीब छे साल पहले इसराईल ने बाकाइदा सबूतों के आधार पर एरान के परमाणू कारेकरम का भंडा फोड़ दिया था एक किताब में दावा किया गया है कि 2018 में इसराईल की खुफ़ए एजनसी मुसाद के एजन्ट चुपके से एरान की राजधानी तहरान के पास एक खुफ़ए ठिकाने में घुस गए थी वहाँ उन्होंने हजारों की दादाद में ऐसे टॉप सीक्रेट फाइलें चुरा ली थी जिनमें इरान के परमाणू बंबनाने के कारेकरम का पूरा का पूरा कच्चा चथा था इसी साल मई में अमेरिका की न्यूज एजेंसी एसोसियेटेड ब्रेस ने एक रिपोर्ट च्छापी थी जिसमें दावा किया गया था कि एरान ने अपना एक परमाणू प्लांट जमीन के इतने अंदर बनाया हुआ है कि अमेरिका की मिजाईलें भी उसे भेद नहीं सकती जमीन में 260-328 फीट तक गहरी सुरंगे ये गहराई इतनी ज्यादा है कि माना जा रहा है कि अमेरिका के बम भी इरान की सुरंगों का कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे येरप के भी कई देशों के इंटेलिजन्स रिपोर्ट कहती है कि इरान परमानू बम बनाने के इतने करीब पहुंच चुका है कि वो बहुत जल अपना पहला परमानू बम टेस्ट भी कर सकता है इरान की परमानू बम बनाने के लिए इतना यूरेनियम जुटा चुका है कि महज 12 दिन में परमानू बम बना डालेगा ये दावे डरावने है क्योंकि जब से हमास ने इसराइल में घुसकर हमला किया है तब से इरान के न्यूकलियर प्रोग्राम से पूरी दुनिया का दिहान हटा हुआ है इरान के जिस परमानू कारेकरम से अंतराश्ट्री मीडिया की नजरे नहीं हटती थी वो युद्की रिपोर्टिंग में लगा है इरान के परमानू कारेकरम पर गिद्ध की तरह नजरे गड़ाए बैठे अमेरिका और इसराइल जंग में उलजे हुए है रक्षा विशेशक्डियों का कहना है कि इरान इसी बात का पाइदा उठाकर चोरी छिपे धडलने से परमानू बम बनाने में लगा है सवाल ये है कि क्या साथ अक्टूबर को हमास से इसराहिल पर हमला करवाना इरान की सूची समझी साज़िश का हिस्सा था ताकि वो पश्चमी देशों का ध्यान हमास में भटका कर आराम से अपना परमानू बम बना सके क्या बीते दो महीने से इरान परमानू युद की प्लैनिंग कर रहा है इरान ने यूहीं तो धमाके की धमकी नहीं दी होगी जरूर उसके हत्यारों के जखीरे में प्रमास्त्र आ गया है इरान की धमकी का मतलब है पत्थर की लकी अब वो दोबारा नहीं चेताएगा बलकि सीधा अटाक करेगा इरान के विदेश मंत्री ने फोन पर चीन के विदेश मंत्री से ये भी कहा कि गाजा की जंग पूरे पश्चिमेश्या में फैल चुकी है अभी तो बस लेबनान का हिजबुल्ला और यमन के हुथी वित्रोही हमास के साथ खड़े हैं आगे चल कर कई और देश इस जंग में कूच जाएंगे ऐसे में अगर इसराइल ने अब भी हत्यार नहीं डाले तो फिर जंगों का ऐसा विस्वोट होगा जिसमें पूरा का पूरा पश्चिमेश्या तबाह हुजाएगा फोन पर चीन के विदेश मंतरी ने इरान के विदेश मंतरी को समझाया कि गाजा की जंग का सिर्फ एक ही समाधान है और वो ये है कि इसराइल के साथ फिलिस्तीन के लोगों को भी उनका देश दिलाया जाए मगर इरान इसराइल को खत्म करने की कसम खाये बैठा है वो पहले ही दो टूप कह चुका है कि पूरे फसाद की जड़ ही इसराइल है इसलिए जब इसराइल नक्षे से मिटेगा तब ही पूरी दुनिया में शान्ती आएगी इरान आर या पार के मूड में नजर आ रहा है अब तक उसने इसराइल के खात्मे की बस दुआ की है इसराइल को धंकियां दी है और हमास और हिजबल्ला से उस पर हमले करवाएं मगर कभी इसराइल से जंग के मैदान में सीधे सीधे दो दो हात नहीं की ऐसे में अब अगर इरान युद्ध लड़ने उतरता है तो ये उसकी इसराइल से पहली और आखरी जंग भी साबित हो सकती है ये ऐसा युद्ध हो सकता है जो इरान या फिर इसराइल को मिट्ट में मिलाने के बाद ही खत्म होगा क्योंकि एरान के जंग में उतरने का मतलब होगा तीसरा विश्वी युद्ध जिसमें एक खेमा होगा अमेरिका और इसराइल का और उनके खिलाफ खड़ी होगी उनके दुश्मनों की बहुत बड़ी टीम ऐसी टीम जिसमें एरान तो होगा ही उसके साथ होगा चीम और उन दोनों का दोस्त रूस भी अगर ये युद्ध हुआ तो शायद दुनिया ही टुकड़े टुकड़े हो जाए क्योंकि इन सभी देशओं के पास दुनिया को खत्म कर देने वाले खतरनाक परमानों पम हैं अमेरिका के पास 5,224 परमानु बम हैं और उसके साथ ही इसराइल के पास 90 और इनके साथ खड़े रूस और चीन के पास परमानु हत्यारों का जखीरा है रूस के पास दुनिया में सबसे ज्यादा पर्मानू बम है। उसके पर्मानू बमों के संख्या 5889 है। यह अंकड़ा अमेरिका के पर्मानू हत्यारों से भी ज्यादा है। वहीं चीन के पास 410 पर्मानू बम है। ऐसे में अगर अपनी ताकत के नुमाईश की कोशेश और दिमाग की गर्मी में पर्मानू बम चलाने का पर्मान पास हो गया तो तबाही मच जाएगी।